अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. So guys, अगर आप लोगों को चिकन खाना पसंद है साथ ही साथ डोनट भी, तो क्यों ना हम एक ऐसी डिश बनाएं आज जो आपको दोनों का ही लुत्फ़ दे। तो आज की गाइस हमारी रेसिपी है चिकन डोनट। तो चलिए हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ मैं 400 ग्राम Boneless Chicken ले रही हूँ और इसके अंदर 1 टेबल स्पून Chilli Flakes डाल रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखिए। यहाँ मैंने हाफ टी स्पून नमक लिया है, half teaspoon Black Pepper Powder, चूँकि ये मेरे घर की बनी हुई है इसलिए मैं यहाँ कम यूज़ कर रही हूँ। 1 teaspoon Chaat Masala Powder, half tablespoon Ginger Garlic Paste ले रही हूँ यहाँ मैं, half teaspoon Black Soy Sauce, 1 teaspoon Red Chilli Sauce. और अभी यहाँ मैं एक Chicken Cube ले रही हूँ और अभी यहाँ मैं थोड़ी सी कोतमीर, एक छोटा सा प्याज और 2 हरी मिर्ची भी इसमें डालूँगी। और अभी ये एक ब्रेड का स्लाइस है, इसे मैंने पानी में डुबो लिया था और अभी इसे अच्छी तरह से निचोड़ कर फिर इसमें डालेंगे। अगर आप ब्रेड का स्लाइस यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो इसकी जगह पे 2 टेबल स्पून बेसन को अच्छी तरह से भून के उसे यूज़ कर लीजिए। यहाँ मैं एक अमूल चीज़ की क्यूब ले रही हूँ। अब इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें पानी ज़रा भी ऐड नहीं करना और याद रहे चिकन में भी पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अब इसे मैं फूड प्रोसेसर या तो फिर आप मिक्सी के जार में भी अच्छी तरह से स्मूथली ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे खूब अच्छी तरह से ग्राइंड कर ली हूँ। अब इसमें मैं मैश किया हुआ एक आलू डालूंगी जो कि है 1 कप। वैसे आप चिकन डोनट बगैर आलू का भी बना सकते हैं, बस आलू डालने से जो चिकन के Donuts होते हैं वो थोड़ा कम श्रिंक होते हैं। अगर हम आलू नहीं डालते हैं तो चिकन डोनट फ्राई करते हुए थोड़ा ज़्यादा श्रिंक हो जाते हैं और हमारी चिकन डोनट के आलू डालने से क्वांटिटी भी बढ़ जाती है। चलिए अब इसे हम डोनट का शेप दे देते हैं। पहले इसे हम, अ, कटलेट का शेप देंगे, बाद में फिंगर की मदद से उसे डोनट का शेप दे देंगे। देखिए इस तरह से हमें डोनट का शेप दे देना है इसे। इसी तरह से हम बाकी भी Donuts बना लेंगे। देखिए हमारे 11 से 12 डोनट बनके रेडी हो चुके हैं। अब आपको क्या करना है, इनको फ्रीज़र में रख देना है आधे घंटे के लिए, जिससे कि थोड़ा ये सेटल हो जाएंगे, जिससे कि ये अपना एक शेप बना लेंगे। जैसे कि हम इसे अंडे वगैरह में डिप करेंगे तो ये टूटेंगे नहीं, ख़राब नहीं होंगे, इसलिए हम इसे आधे घंटे के लिए फ्रीज़ कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे आधे घंटे के लिए फ्रीज़ कर लिया था और अब इसे इसने अपना शेप ले लिया है और अब इसका शेप बिगड़ेगा नहीं। यहाँ मैंने एक अंडा लिया है, इसमें मैं थोड़ा सा नमक और Chilli Flakes डालूंगी और आधा कप दूध डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। दूध डालने से हमारी क्वांटिटी बढ़ जाती है। तो देखिए हमारी COATING बनके रेडी हो गई है। तो इसे पहले मैं अंडे में अच्छी तरह से डिप कर लूँगी, देन उसके बाद इसे ब्रेड क्रम्स में अच्छी तरह से लगा के तो बाकी भी रेडी कर लेंगे।
तो देखिए मैंने सारे donuts इसी तरह से रेडी कर लिया है। यहाँ मैंने एक पैन ऑलरेडी गरम करने रख दी थी। अब इसके अंदर मैं डीप फ्राई के हिसाब से ऑयल ऐड करूँगी। तो देखिए मेरा ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर मैं donuts डाल के अच्छी तरह से उसे फ्राई कर लूँगी। मैंने दूसरी तरफ भी अच्छी तरह से फ्राई कर लिए हैं और ये डोनट बनके हमारे रेडी हो चुके हैं। तो देखिए हमारे बहुत ही ज़बरदस्त चिकन के donuts बन के रेडी हो चुके हैं। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए। इंशाल्लाह मैं मिलूंगी मैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।